किसान अंदोलन के 22 दिन हो चुके हैं और अब धीरे धीरे किसान भाईयों को भी यह समझ में आ गया है कि इनके अंदोलन में कुछ ऐसे तत्व भुश गये हैं जो उन्हें नाग गुम्रा कर रहे हैं और आंदोलन को मोदी विरोध की दिशा में ले जाने का प्रयास कर रहे हैं पिछले कुछ दिनों से किसानों ने इस बात को अच्छी तरह से समझा है और समझने के बाद अब उनका बिलकुल स्पर्ष्ट मत सामने आ गया है कि यह आंदोलन मोदी सरकार की नीतियों या मोदी सरकार के विरोध में नहीं है यह आंदोलन अपनी कुछ मांगों के बारे में है जिस पर सरकार से बात चीच चल रही है किस तरह से अब किसानों को यह बात समझ में आ गई इसका एक उदारन दे रहा हूं कि गाजीपुर बॉर्डर पे जामिया मिलिया इसलामिया के कुछ तठा कठित छात्र नेता करीब पंगर बीस की संख्या में पहुँचे और उन्होंने वहां कि किसानों से कहा कि हम यहां कुछ नुकर नाटक करेंगे कुछ क्रांतिकारी गीत गाएंगे तब किसानों ने पूछा कि आप आखो कहां से उन्होंने जैसे ही कहा कि हम जामिया से हैं उन्होंने कहा कि तुरत भाग जाओ तुम यहां से तुम्ही लोग सारे नाकारात्मक्ता को फैला रहे हो और इसकी वज़े से हमारा आंदोलन बदनाम हो रहा है यह एक अच्छा संकेत है और मैं समझता हूँ कि जल्दी इसका हल निकलेगा